बिजनौर शहर कोतवाली क्षेत्र में सोशल मीडिया पर हिंदू धर्म पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में आरोपी के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर हिंदू समाज के लोगों ने थाने के बाहर प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन को लेकर पुलिस ने पांच नामजद सहित 25 अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ केस दर्ज किया है। बताया जाता है कि सुवाहेड़ी के निवासी गौरव धीमान ने अपनी फेसबुक आईडी से हिंदू धर्म पर विवादास्पद टिप्पणी की थी, जिससे हिंदू समाज में भारी नाराजगी पैदा हुई। इस पर विभिन्न हिंदू संगठनों और ब्राह्मण समाज के लोग एकत्र होकर शहर कोतवाली पहुंचे। उन्होंने थाने के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ किया और सड़क पर जाम लगा दिया। प्रदर्शन के बाद पुलिस ने अभिषेक भारद्वाज की तहरीर पर गौरव धीमान के खिलाफ केस दर्ज किया। इसके अलावा थाने में तैनात दरोगा सुशील कुमार की ओर से शोभा शर्मा, रोहित भारद्वाज, अमरपाल शर्मा, सिद्धार्थ पंडित और 25 अज्ञात लोगों के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। पुलिस ने बताया कि विरोध प्रदर्शन की आड़ में धरना प्रदर्शन और सड़क पर जाम लगाने के मामले में यह कार्रवाई की गई है। वीडियो फुटेज के आधार पर चिन्हित कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट।